सभी दोस्तों का स्वागत है आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग अर्थशास्त्र यानी कि economics के model paper set 2 का सॉल्यूशन करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि model paper set 2 जारी किया जा चुका है और दोस्तों आपको बता दें कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस के जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे उसका सॉल्यूशन करा दिया गया है। यदि आप अभी तक नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, जाके देख लीजिएगा। आज के इस वीडियो में अर्थशास्त्र के दोनों भाग यानी कि व्यष्टि और समष्टि दोनों का दोस्तों जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है टोटल 30 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से पढ़ते हैं।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सवाल नंबर एक आप देख पाते होंगे क्या है कि उपभोक्ता व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, उपभोक्ता व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। चार ऑप्शन है आपके सामने, पहला है सूक्ष्म अर्थशास्त्र, दूसरा है आय विश्लेषण, तीसरा है समष्टि अर्थशास्त्र और चौथा है दोस्तों उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। क्या होगा इसमें राइट आंसर? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए सूक्ष्म अर्थशास्त्र, ठीक है। उपभोक्ता व्यवहार का अध्ययन किया जाता है किसमें? तो सूक्ष्म अर्थशास्त्र में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके स्क्रीन में आप देख पाते होंगे क्या है कि किसी वस्तु की मानवीय आवश्यकता को संतुष्ट करने की क्षमता है, ठीक है, किसी वस्तु की मानवीय आवश्यकता को संतुष्ट करने की क्षमता है। चार ऑप्शन मिलेंगे आपको, पहला है उपभोग, दूसरा है उपयोगिता, तीसरा है गुण और चौथा दोस्तों यच्ची। क्या होगा इसमें राइट आंसर? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी उपयोगिता, ठीक है। किसी वस्तु की मानवीय आवश्यकता को संतुष्ट करने की क्षमता किसमें है? उपयोगिता में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर तीन की ओर। सवाल नंबर तीन आप देख पाते होंगे क्या है कि मांग फलन, मांग फलन को निम्नलिखित में कौन सा समीकरण व्यक्त करता है? चार समीकरण यहाँ पे दिया गया है दोस्तों, मांग फलन का समीकरण कौन सा है यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो क्या होगा इसमें राइट आंसर? चार ऑप्शन आपका दिया हुआ है, राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, dx बराबर p bracket open px bracket close जो लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर चार की ओर। सवाल नंबर चार दोस्तों आप देख पाते होंगे औसत लागत पूछा जा रहा है। औसत लागत वक्र का आकार होता है, ठीक है, औसत लागत वक्र का आकार कैसा होता है यहीं पे यहाँ पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन है यू अक्षर जैसा, दूसरा ऑप्शन है दोस्तों समकोणी अति परवलय जैसा, तीसरा ऑप्शन है दोनों अ एवं ब और चौथा ऑप्शन है दोस्तों उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या होगा इसमें राइट आंसर? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ध्यान से देखिएगा ऑप्शन नंबर ए यू अक्षर जैसा। औसत लागत का वक्र कैसा होता है? यू अक्षर जैसा होता है, ठीक है। चलिए सवाल नंबर पांच की ओर बढ़ते हैं। सवाल नंबर पांच आप देख पाते होंगे समरूप उत्पाद विशेषता है, ठीक है, समरूप उत्पाद विशेषता है। चार ऑप्शन है यहाँ पे, पहला है दोस्तों केवल पूर्ण प्रतियोगिता, ठीक है, दूसरा ऑप्शन है केवल एकाधिकार, तीसरा है दोनों अ एवं ब यानी कि ए नंबर और बी नंबर, और चौथा ऑप्शन है दोस्तों उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या होगा इसमें राइट आंसर? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए केवल पूर्ण प्रतियोगिता, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा केवल पूर्ण प्रतियोगिता। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पाते होंगे यहाँ पे स्क्रीन में क्या है, छह नंबर सवाल, ठीक है, सवाल नंबर छह, निम्नलिखित में से कौन उत्पत्ति का साधन नहीं है? ठीक है, यहाँ पे पूछा जा रहा है दोस्तों निम्नलिखित में से कौन उत्पत्ति का साधन नहीं है। चार ऑप्शन दिया हुआ है, पहला है भूमि, दूसरा है श्रम, तीसरा है पूंजी और चौथा दोस्तों इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसमें क्या होगा? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन उत्पत्ति का साधन नहीं है? इनमें से कोई नहीं, ये सभी दोस्तों उत्पत्ति का साधन नहीं है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर सात की ओर। सवाल नंबर सात आप देख पाते होंगे, परिवर्तनशील अनुपातों का नियम संबंधित है। ठीक है, परिवर्तनशील अनुपातों का नियम संबंधित है। चार ऑप्शन है आपके सामने, पहला ऑप्शन है अल्पकाल एवं दीर्घकाल दोनों से, दूसरा ऑप्शन है दीर्घकाल से, तीसरा है अल्पकाल से और चौथा दोस्तों अति दीर्घकाल से। क्या होगा इसमें राइट आंसर? इसमें दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, अल्पकाल से। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा अल्पकाल से। परिवर्तनशील अनुपातों का नियम किससे संबंधित है? अल्पकाल से संबंधित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पाते होंगे सवाल नंबर आठ। ठीक है, सवाल नंबर आठ दोस्तों देख पाते होंगे, आवश्यक वस्तुओं की मांग की लोच होती है। ठीक है, आवश्यक वस्तुओं की मांग की लोच होती है। पहला है दोस्तों शून्य, ठीक है, क्या शून्य होती है? दूसरा है असीमित, तीसरा है इकाई से अधिक और चौथा है दोस्तों इकाई से कम। ठीक है, तो दोस्तों इसमें राइट आंसर क्या होगा? इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आपका शून्य। ठीक है, यानी कि जीरो। ठीक है, आवश्यक वस्तुओं की मांग की लोच होती है, क्या होती है? जीरो होती है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सवाल नंबर नौ आप देख पाते होंगे क्या है। सवाल नंबर नौ है दोस्तों, अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है। ठीक है दोस्तों, अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है, किसने कहा है? ठीक है, यह किसने कहा है? चार ऑप्शन है आपके सामने, पहला है मार्शल, दूसरा है एडम स्मिथ, तीसरा है पॉल सैमुअल्सन और चौथा है दोस्तों माल्थस। ठीक है, क्या होगा इसमें राइट आंसर? आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें option number B Adam Smith. ठीक है, अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है, किसने कहा है? एडम स्मिथ ने कहा है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर दस की ओर। सवाल नंबर दस दोस्तों, सवाल नंबर दस है दोस्तों पूर्ण प्रतियोगिता में। ठीक है, पूर्ण प्रतियोगिता में, इसके आगे आपका चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख पाते होंगे। इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number A, A R बराबर एम आर। ठीक है, ए आर बराबर एम आर। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर ग्यारह की ओर। सवाल नंबर ग्यारह दोस्तों आप देख पाते होंगे, जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तब सीमांत उपयोगिता। ठीक है, यहाँ पे पूछा जा रहा है दोस्तों कि जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तब सीमांत उपयोगिता कैसा होता है। ठीक है, चार ऑप्शन है यहाँ पे, पहला है।
नंबर बारह की ओर। सवाल नंबर बारह दोस्तों, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, यहाँ पे चार कथन दिया हुआ है दोस्तों, पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। चार ऑप्शन आप देख पाते होंगे क्या क्या है। पहला है A C equal to T F C minus T V C, दूसरा है A C equal to A F C plus T V C, तीसरा है A C equal to T F C plus A V C और चौथा ऑप्शन है दोस्तों A C equal to A F C plus A V C, जिसमें कि आपका राइट आंसर क्या होगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी।
A C equal to A F C plus A B C, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर तेरह की ओर। सवाल नंबर तेरह दोस्तों आपके स्क्रीन में, ठीक है, उत्पादन संभावना वक्र का ढाल गिरता है, ठीक है, उत्पादन संभावना वक्र का ढाल गिरता है, ठीक है। चार ऑप्शन है आपके सामने, बाएं से दाएं, दूसरा है दाएं से बाएं, तीसरा है नीचे से ऊपर और चौथा है दोस्तों इनमें से कोई नहीं, जिसमें कि आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बाएं से दाएं, ठीक है, बाएं से दाएं। उत्पादन संभावना वक्र का ढाल कैसा होता है? बाएं से दाएं, ठीक है। चलिए सवाल नंबर चौदह की ओर बढ़ते हैं। सवाल नंबर चौदह दोस्तों आप देख पाते होंगे क्या है कि आर्थिक समस्या मूलतः किस तथ्य की समस्या है, ठीक है, आर्थिक समस्या मूलतः किस तथ्य की समस्या है। पहला ऑप्शन है दोस्तों चुनाव की समस्या, दूसरा है उपभोक्ता चयन की समस्या, तीसरा है फर्म चयन की समस्या और चौथा है दोस्तों इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए चुनाव की समस्या, ठीक है, चुनाव की। आर्थिक समस्या मूलतः किस तथ्य की समस्या है? चुनाव की, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर पंद्रह की ओर। सवाल नंबर पंद्रह आप देख पाते होंगे, सवाल नंबर पंद्रह है दोस्तों मांग की लोच है, ठीक है, मांग की लोच है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों चार ऑप्शन दिया हुआ है, पहला है गुणात्मक कथन, दूसरा है दोस्तों मात्रात्मक कथन, तीसरा है अ एवं ब, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी क्या दोनों सही है, और चौथा है दोस्तों इनमें से कोई नहीं, जिसमें कि आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों मात्रात्मक कथन, ठीक है, मांग की लोच है, क्या है? मात्रात्मक कथन है, ठीक है। इसके आगे दोस्तों रिक्त स्थानों को भरने वाला क्वेश्चन है, जिसको मैं एक अलग वीडियो बनाकर आपको बताऊंगा। चलिए अभी समष्टि अर्थशास्त्र के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के पास चलते हैं और वहां दोस्तों मैं सभी का सॉल्यूशन आपको।
दोस्तों आप देख पाते होंगे करा देता हूँ।
सवाल नंबर इकतीस, ठीक है, यहाँ से दोस्तों फिर ऑब्जेक्टिव है, अब देख पाते होंगे सवाल नंबर इकतीस क्वेश्चन देख पाते होंगे दोस्तों क्या है कि राष्ट्र आय का मापन निम्नलिखित में से किस विधि से किया जाता है। यहाँ पे दोस्तों चार विधि दिया गया है और पूछा जा रहा है कि राष्ट्र आय का माप कैसे किया जाता है। पहला है उत्पादन विधि, दूसरा है आय विधि, तीसरा है व्यय विधि और चौथा दोस्तों ये सभी। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी ये सभी, ठीक है, क्योंकि राष्ट्र आय का मापन जो होता है दोस्तों वो ये तीनों विधियां हैं, ठीक है। राष्ट्र आय का मापन के लिए उत्पादन विधि भी है, यहाँ पे आय विधि भी है और व्यय विधि भी है, तो यहाँ पे राइट आंसर ये सभी हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर बत्तीस की ओर। सवाल नंबर बत्तीस दोस्तों आप देख पाते होंगे क्या है कि प्राथमिक क्षेत्र में निम्नलिखित में कौन शामिल है, ठीक है दोस्तों, प्राथमिक क्षेत्र में निम्नलिखित में कौन शामिल है। चार ऑप्शन है, पहला है भूमि, दूसरा है वन, तीसरा है खनन और चौथा है दोस्तों ये सभी, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पे राइट आंसर, यहाँ भी दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, क्योंकि ये सभी ही दोस्तों यहाँ पे प्राथमिक क्षेत्र में शामिल है। भूमि भी प्राथमिक क्षेत्र में शामिल है, वन भी प्राथमिक क्षेत्र में शामिल है और खनन भी दोस्तों प्राथमिक क्षेत्र में शामिल है। तो यहाँ पे आपका option number D right answer हो जाएगा ये सभी।
सवाल नंबर तैतीस, ठीक है।
की ओर बढ़ते हैं सवाल नंबर तैंतीस दोस्तों आप देख पाते होंगे क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा का कार्य नहीं है, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा का कार्य नहीं है। चार ऑप्शन है दोस्तों, पहला है विनिमय का माध्यम, दूसरा है दोस्तों कीमत स्थिरता, तीसरा है मूल्य संचय और चौथा है दोस्तों लेखा की इकाई, ठीक है, जिसमें कि आपका राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों कीमत स्थिरता, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा का कार्य नहीं है, कीमत स्थिरता, ठीक है, यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर चौंतीस की ओर। सवाल नंबर चौंतीस दोस्तों जनता का बैंक कौन सा है? ठीक है, जनता का बैंक कौन सा है? पहला ऑप्शन है दोस्तों व्यापारिक बैंक, दूसरा है केंद्रीय बैंक, तीसरा है ए एवं बी दोनों, और चौथा है दोस्तों इनमें से कोई नहीं। ठीक है, क्या होगा यहाँ पे राइट आंसर? यहाँ पे दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए व्यापारिक बैंक। ठीक है, जनता का बैंक कौन सा है? व्यापारिक बैंक है। ठीक है, केंद्र बैंक तो आरबीआई हो गया जो नोट छापने का काम करती है, यानी कि बैंकों का बैंक इसको कहा जाता है। ठीक है, और ए और बी यानी कि ये दोनों तो होगा नहीं, और इन, इनमें से कोई नहीं, ये तो नहीं होगा। यहाँ पे दोस्तों व्यापारिक बैंक आपका राइट आंसर हो जाएगा, जनता का बैंक कहा जाता है व्यापारिक बैंक को। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पाते होंगे दोस्तों क्या है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना यानी कि आरबीआई की स्थापना हुई कब दोस्तों? चार ऑप्शन है यहाँ पे, पहला है उन्नीस सौ सैंतालीस, दूसरा है 1935, तीसरा है उन्नीस सौ सैंतीस और चौथा ऑप्शन है दोस्तों 1945, जिसमें कि आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1935। ठीक है, आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? 1935 में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पाते होंगे सवाल नंबर 36 क्या है। ठीक है, सवाल नंबर 36 है दोस्तों MPC plus MPS equal to, ठीक है, MPC plus MPS equal to क्या होगा? यहाँ पे चार ऑप्शन आपका दिया हुआ है।
है, जिसमें कि आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी एक, ठीक है, MPC plus MPS equal to क्या होता है, एक होता है, ठीक है।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सवाल नंबर सैंतीस दोस्तों आप देख पाते होंगे क्या है। सवाल नंबर सैंतीस है, सरकार के कर राजस्व के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन शामिल है? ठीक है, चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। पहला है आयकर, दूसरा है निगम कर, तीसरा है दोस्तों सीमा शुल्क और चौथा है दोस्तों उपयुक्त सभी। ठीक है, यहाँ पे पूछा जा रहा है दोस्तों कि सरकार के कर राजस्व के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन शामिल है। ठीक है, चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, क्या होगा इसमें राइट आंसर? इसमें दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी, ये सभी सरकार के कर राजस्व के अंतर्गत कौन सा आता है? आयकर भी आता है, निगम कर भी आता है, सीमा शुल्क भी है। यहाँ पे उपयुक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सवाल नंबर अड़तीस आप देख पाते होंगे, सवाल नंबर अड़तीस क्या है कि भुगतान शेष का घटक है। ठीक है, भुगतान शेष का घटक है। चार ऑप्शन है यहाँ पे, पहला है चालू खाता, दूसरा है पूंजी खाता, तीसरा है ए एवं बी दोनों यानी कि ए बी दोनों, और चौथा इनमें से कोई नहीं। इसमें दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ए एवं बी दोनों। ठीक है, भुगतान शेष का घटक है चालू खाता भी और पूंजी खाता भी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर उनचालीस की ओर। सवाल नंबर उनचालीस दोस्तों आप देख पाते होंगे क्या है कि भुगतान संतुलन में असमानता का कारण है। ठीक है, भुगतान संतुलन में असमानता का कारण है। पहला है दोस्तों प्राकृतिक कारण, दूसरा है आर्थिक कारण, तीसरा है राजनीतिक कारण और चौथा है दोस्तों इनमें से कोई नहीं। ठीक है,
तो दोस्तों प्राकृतिक कारण भी है, आर्थिक कारण भी है और राजनीतिक कारण भी है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे ये सभी ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, इनमें से कोई नहीं यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन डी में आपका ये सभी होना चाहिए था। ठीक है, तो ये सभी दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाए।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पाते होंगे दोस्तों 40 नंबर, सवाल नंबर 40 क्या है कि गुणक को निम्नलिखित में से किस सूत्र द्वारा व्यक्त किया जाता है। ठीक है, गुणक को निम्नलिखित में से किस सूत्र द्वारा व्यक्त किया जाता है। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, आप देख पाते होंगे। क्या होगा इसमें राइट आंसर? इसमें दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर 41 की ओर। सवाल नंबर 41 दोस्तों आप देख पाते होंगे। सवाल नंबर 41 है दोस्तों, परिवार फर्मों को निम्नलिखित में कौन सी सेवाएं प्रदान करते हैं। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। पहला है भूमि, दूसरा है श्रम, तीसरा है पूंजी और उद्यम और चौथा ऑप्शन है उपयुक्त सभी। ठीक है, जिसमें कि आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। ठीक है, परिवार फर्मों को निम्नलिखित में से कौन सेवाएं प्रदान करते हैं? उपयुक्त सभी, भूमि, श्रम, पूंजी और उद्यम, उपयुक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर यानी कि ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए सवाल नंबर 42 की ओर बढ़ते हैं। सवाल नंबर 42 आप देख पाते होंगे दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा स्टॉक है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा स्टॉक है। चार ऑप्शन है यहाँ पे, पहला है संपत्ति, दूसरा है बचत, तीसरा है निर्यात और चौथा है दोस्तों लाभ, जिसमें कि आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए संपत्ति। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा स्टॉक है, तो संपत्ति स्टॉक है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर 43 दोस्तों आप देख पाते होंगे क्या है कि तीन क्षेत्रीय मॉडल में निम्नलिखित में कौन शामिल है।
चालीस की ओर।
ठीक है, तीन क्षेत्रीय मॉडल में निम्नलिखित में कौन शामिल है। चार ऑप्शन है यहाँ पे। पहला है दोस्तों परिवार, आप देख पाते होंगे, दूसरा है फर्म, तीसरा है सरकार और चौथा ऑप्शन है दोस्तों उपयुक्त सभी। इसमें दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी सरकार। ठीक है, यहाँ पे right answer option number C सरकार आपका हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों सवाल नंबर 44। ठीक है, सवाल नंबर 44 दोस्तों आप देख पाते होंगे, मौद्रिक नीति के प्रमुख उद्देश्य हैं। ठीक है, मौद्रिक नीति के प्रमुख उद्देश्य हैं, क्या उद्देश्य है चलिए देखते हैं। चार ऑप्शन है, उत्पादन एवं रोजगार में वृद्धि, दूसरा ऑप्शन है विदेशी विनिमय दर की स्थिरता, तीसरा है मूल्य स्थिरता और चौथा ऑप्शन है दोस्तों इनमें से सभी, जिसमें कि आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर 45 की ओर। सवाल नंबर 45 दोस्तों आप देख पाते होंगे क्या है कि भारत का वित्तीय वर्ष है। ठीक है, भारत का वित्तीय वर्ष है। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है 1 अप्रैल से 31 मार्च, दूसरा है दोस्तों
एक जनवरी से इकतीस दिसंबर, तीसरा है दोस्तों तीस अक्टूबर से एक सितंबर और चौथा है दोस्तों इनमें से कोई नहीं, जिसमें कि आपका राइट आंसर हो जाएगा
पर ए एक अप्रैल से 31 मार्च भारत का वित्तीय वर्ष है, ठीक है।
तो यदि अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के भी शेयर कर दीजिए और यदि चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी में ऑल में क्लिक कर दीजिए ताकि आपको ऐसा ही नोटिफिकेशन हमेशा मिलता रहे। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।